Hello friends, good morning all of you. मैं ग्रेड अप कॉम्पिटेटिव क्लास से ARUN SIR। तो आज का मोस्ट चालीस क्वेश्चन है जो NTPC पर आधारित है, जो नेक्स्ट एग्जाम होने वाला आपका फेज थर्ड उसी पर आधारित है, जो बनाया गया आपको, जो डेली एग्जाम में पूछ रहा है आपको, जो डेली टपक रहा है, उसी आधार पर बनाया गया आपका चालीस मास्ट क्वेश्चन, जो आपका करंट अफेयर विथ स्टडी जी के मिलेगा आपको। तो शुरू से अंत तक बने रहिए इसी तरह, और फटाफट लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे। क्लास स्टार्ट हो गया है, जो ग्रेड अप कॉम्पिटिटिव क्लासेस की ओर से आपको सात बजे दिया जाता है। जी मास्ट है, फटाफट जल्दी से लाइव आ जाएंगे आप लोग, शेयर कर देंगे। क्लास स्टार्ट हो गया है जी, शेयर कर देंगे। जब तक तोड़ेंगे नहीं, जब तक ऑनलाइन क्लासेस को छोड़ेंगे नहीं, तो शुरू से अंत तक बने रहेंगे इसी तरह। जी आज का मास्ट साल चालीस must current affair with studies रसगुल्ले हैं, तो आप शुरू से अंत तक बने रहेंगे। तो शुरू करते हैं आज का पहला सवाल क्या बोलता है। जी बढ़िया सवाल है सभी। जी कल जो हमारे जो गए क्लास से, उन्होंने सतासी अटेम्प्ट किए हैं, बिल्कुल तहस नहस कर दिए एग्जाम हॉल में, नागिन डांस करा दिए पेपर को। जो एक क्लास का लड़का गया, सतासी अटेम्प्ट किए हैं। हमारे क्लास के जितने लड़के गए हैं जो अभी तक पचासी, सतासी, बिरासी अटेम्प्ट करके आए हैं, इस तरह जो मैं डेली आप लोग को क्लास में एनालिसिस कराता हूँ, बिल्कुल उसी आधार पर क्वेश्चन बनाता हूँ जो डेली क्वेश्चन पूछता है। तो आप इसी तरह बने रहेंगे शुरू से अंत तक, जब तक तोड़ेंगे नहीं, जब तक ऑनलाइन क्लासेस को छोड़ेंगे नहीं। जी तो शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल क्या बोलता है। आज का यानी एक शुभ विचार है। आज का शुभ विचार क्या है, यानी हमारे जो अल्बर्ट आइंस्टीन ने क्या कहा था, बदलाव की क्षमता ही बुद्धिमत्ता का परिणाम है। जी ये सवाल है, सवाल नहीं आपका एक शुभ विचार है, बदलाव की क्षमता ही बुद्धिमत्ता का परिणाम है, बिल्कुल अल्बर्ट आइंस्टीन ने कहा था। जी जब तक बदलाव नहीं कीजिएगा, अपनी तैयारी में बदलाव नहीं कीजिएगा, तो आप की क्षमता जो है, आपकी जो बुद्धिमत्ता है, उसका रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। जी बिल्कुल सोचेंगे, पढ़ेंगे, मनन करेंगे, तब आपका नेक्स्ट एग्जाम निकलेगा। बिल्कुल तो चलते हैं नेक्स्ट सवाल पर, शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल क्या बोलता है। जी बढ़िया सवाल है, सभी मास्ट है, तो शुरू से अंत तक बने रहेंगे इसी तरह।
पहला सवाल क्या बोलता है कि 20 सितंबर 2020 को देश के पूर्व प्रधानमंत्री ने राज्यसभा के सदस्य के रूप में शपथ ग्रहण की। ये सवाल आपका है। सवाल है कि 20 सितंबर 2020 को देश के पूर्व प्रधानमंत्री ने राज्यसभा के सदस्य के रूप में शपथ ग्रहण की। मतलब कौन सी व्यक्ति जो देश के पूर्व प्रधानमंत्री हैं, जो राज्यसभा के सदस्य के रूप में बनाया गया है, शपथ ली है, कौन सी है? तो आपका आंसर हुआ एच डी देवगौड़ा। जी बिल्कुल याद रखें, कर्नाटका के मुख्यमंत्री H D Deve Gowda. H D Deve Gowda जो आपका बनाया गया है बीस सितंबर दो हज़ार बीस को शपथ लिए आपका देश के जो पूर्व प्रधानमंत्री हैं और कर्नाटका का मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। बिल्कुल याद रखें, जो एच डी देवगौड़ा, जो ग्यारहवें प्रधानमंत्री, बिल्कुल याद रखें, जो उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ संतानवे तक रहे, आपका H D H D Deve Gowda करना जो आपका राज्यसभा के सदस्य के रूप में शपथ लिए हैं, जो ग्यारहवें नंबर के प्रधानमंत्री हैं। जी पूछिए सवाल, सबसे बुजुर्ग प्रधानमंत्री कौन सी है? ये सवाल कल पूछा, मैंने रिवीजन भी कराया क्लास में कई बार, हज़ारों वर्ष पहले भी बताया था कि भारत के सबसे उम्रदराज मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री कौन बनाए गए हैं, सबको मालूम होगा। जी बिल्कुल, मोरारजी देसाई। तो इस तरह से आपका सवाल कल एनटीपीसी में टपक गया। जी बिल्कुल। तो चलते हैं नेक्स्ट दूसरे नंबर सवाल पर। और राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए आपको मालूम होगा तीस वर्ष। जी बिल्कुल याद रखें, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए तीस वर्ष और राज्यसभा का कार्यकाल जो होता है वो अस्थायी सदन होता है। जी बिल्कुल याद रखें, कोई सीमा नहीं होता है राज्यसभा का कार्यकाल का। राज्यसभा का सदस्य का कार्यकाल पूछेगा तो छः वर्ष, जो आपका एक तिहाई दो वर्ष पर सेवानिवृत्त होते हैं। बिल्कुल राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु तीस वर्ष और राज्यसभा अनुच्छेद बोलता है अस्सी। जी बिल्कुल परमानेंट हाउस बोलते हैं। चलते हैं नेक्स्ट दूसरे नंबर सवाल, आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी दो हज़ार इक्कीस जो आपका आयोजित होगा किस देश में होगा, ये सवाल है। आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी जो आपका दो हज़ार इक्कीस जो होगा क्रिकेट का, वो किस देश में होगा, ये सवाल है आपका। तो याद रखें अपना देश जो है भारत में। जी बिल्कुल याद रखें भारत आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी दो हज़ार इक्कीस जो होगा किस देश में आयोजित होगा, जो क्रिकेट से संबंधित है वो भारत में होगा। चलते हैं नेक्स्ट तीसरे नंबर सवाल पर। तीसरा सवाल क्या बोल रहा है आपका? तीसरा सवाल क्या बोलता है, भारत के प्रथम लोकपाल अध्यक्ष किसको बनाया गया, ये आपका सवाल है। भारत के प्रथम लोकपाल अध्यक्ष किसको बना <clears throat> किसको बनाया गया, ये तो आपका आंसर मालूम होगा, पिनाकी चंद्र घोष। जी याद रखें पिनाकी चंद्र घोष आपका जो पहले लोकपाल अध्यक्ष हैं। जी बिल्कुल याद रखें जो अब क्या पूछे भारत के प्रथम लोकपाल अध्यक्ष पिनाकी चंद्र घोष है। तो पूछेगा सवाल, कार्यकाल कितना वर्ष होता है? तो पाँच वर्ष। सेवानिवृत्त कितना वर्ष? तो सत्तर वर्ष। बिल्कुल सत्तर वर्ष सेवानिवृत्त होते हैं। इनका जो होता है आपका सत्तर वर्ष में रिटायर हो जाएंगे और पाँच वर्ष कार्यकाल होता है, जो सबसे पहले पूरा होगा उसके बाद सेवानिवृत्त हो जाते हैं। याद रखें, अगर पूछे आपसे एग्जाम में लोकपाल के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना वर्ष? पाँच वर्ष। कितने वर्ष में सेवानिवृत्त? तो सत्तर वर्ष। दोनों में से कोई भी कार्यकाल पहले पूरा होगा सेवानिवृत्त हो जाएंगे। बिल्कुल याद रखें इस तरह। और भारत में जो लोकपाल अध्यक्ष में कितने अधिकतम सदस्य होते हैं? लोकपाल में कितने अधिकतम सदस्य होते हैं? आठ। और चयन समिति में कितने सदस्य होते हैं? पाँच। याद रखें, लोकपाल चयन समिति में कितने सदस्य होते हैं? पाँच। याद रखें, जो पूछेगा सवाल दो उन्नीस का लोकपाल चयन समिति में पाँच सदस्य थे, तो कौन कौन थे? तो आपको मालूम है प्रधानमंत्री होते हैं जो नरेंद्र मोदी शामिल थे, लोकसभा के अध्यक्ष थे जो सुमित्रा महाजन शामिल थे, और लोकसभा के विपक्ष के नेता को भी शामिल किया जाता लेकिन उसमें शामिल नहीं थे उसमें, और मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई भी थे, और एक जो आपका व्यक्ति होता है जो बाई राष्ट्रपति के द्वारा विशिष्ट अधिकारी को चुना जाता है, जो मुकुल रोहतगी को चुना गया था। अगर आपसे एग्जाम में पूछे तो दो हज़ार उन्नीस का लोकपाल की नियुक्ति हुई तो चयन समिति में बाय राष्ट्रपति के द्वारा किसको मतलब चुना गया था मुख्य रूप से? तो मुकुल रोहतगी को। जी बिल्कुल, मुकुल रोहतगी जो राष्ट्रपति के द्वारा चुना गया था। तो पांच याद रखें, लोकपाल चयन समिति में पांच सदस्य होते हैं लेकिन अधिकतम कितने होते हैं? तो आठ होते हैं। जी मोस्ट बढ़िया सवाल है। और लोकपाल का गठन हुआ भारत में उन्नीस मार्च दो हज़ार उन्नीस, उन्नीस मार्च उन्नीस दो हज़ार उन्नीस को भारत में गठन हुआ। और सबसे पहले लोकपाल आपको मालूम हुआ स्वीडन अठारह सौ नौ में पहली बार गठन हुआ था अठारह सौ नौ लोकपाल का, जो ओम्बुड्समैन के नाम से बोलते हैं। जी बिल्कुल याद रखें। तो इस तरह आपसे एग्जाम में पूछते रहता है। चलते नेक्स्ट चौथे नंबर सवाल पर। बढ़िया सवाल है, याद रखें, मोस्ट है आपके तीसरे नंबर का सवाल, सभी मोस्ट बनाया गया है सभी एग्जाम के लिए। चलते नेक्स्ट चौथे नंबर, आईसीसी लोकपाल के अध्यक्ष कौन है? आईसीसी ने बीसीसीआई, थोड़ा सा यहाँ पे मिक्स प्रिंट हुआ, इसको बीसीसीआई पढ़ेंगे, बीसीसीआई, जी बिल्कुल बीसीसीआई, बीसीसीआई लोकपाल के अध्यक्ष कौन है, ये सवाल है आपका। तो बी छूट गया, मिक्स प्रिंट हुआ है, तो इसको बीसीसीआई लोकपाल के अध्यक्ष कौन है ये सवाल पूछा, तो डीके जैन, आपका डीके जैन, जी बिल्कुल। और आपको मालूम है कि जो लोकपाल बनाया गया जो भ्रष्टाचार के मामले में जांच करता है, बिल्कुल याद रखें, जो हमारे देश में जितने भ्रष्टाचार हो रहे हैं उसकी जांच के लिए आपका लोकपाल का गठन किया गया। तो बीसीसीआई लोकपाल के अध्यक्ष कौन है? तो डीके जैन, याद रखें। बढ़िया सवाल है, मोस्ट है। चलते हैं नेक्स्ट पाँचवें नंबर सवाल पर। और बीसीसीआई के अध्यक्ष सौरभ गांगुली जो उनचालीसवें नंबर के हैं, जी बिल्कुल याद रखें।
पांचवा, किस संगठन ने ऑपरेशन ओलिव लॉन्च किया? ये सवाल है, किस संगठन ने operation olive operation olive launch किया है? तो याद रखें आपका आंसर होगा इंडियन कोस्ट गार्ड। जी बिल्कुल, I C G Indian coast guard. जी बिल्कुल याद रखें, जो ऑपरेशन ओलिव लॉन्च किया, जो ओलिव रे आपका जो उड़ीसा से संबंधित है, बिल्कुल रीले कछुआ जो आपका प्रजाति है उसकी देखभाल करने के लिए ऑपरेशन ओलिव लॉन्च किया गया, जो आईसीजी के द्वारा यानी इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा। जो अभी महानिदेशक पूछेगा, इंडियन कोस्ट गार्ड का महानिदेशक कौन है? कृष्ण स्वामी नटराजन। कृष्ण स्वामी नटराजन यानी के नटराजन अभी जो आपका आईसीसी के महानिदेशक हैं, बिल्कुल याद रखें इंडियन कोस्ट गार्ड आईसीजी के महानिदेशक हैं, इंडियन कोस्ट गार्ड के महानिदेशक कृष्ण स्वामी नटराजन। और इसका मुख्यालय पूछे नई दिल्ली, उन्नीस सौ अठहत्तर में स्थापना हुई थी, बिल्कुल याद रखेंगे आईसीजी का इंडियन कोस्ट गार्ड का स्थापना उन्नीस सौ अठहत्तर। चलते हैं नेक्स्ट छठे नंबर सवाल पर। बढ़िया सवाल है, अच्छे सवाल है, तो शुरू से अंत तक बने रहेंगे, फटाफट लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे। क्लास स्टार्ट हो गया जो ग्रेड अप कॉम्पिटिटिव क्लासेस की ओर से आपको दिया जाता है सुबह मॉर्निंग में। जी बने रहेंगे इसी तरह। और फटाफट हमारे यूट्यूब चैनल पर जो grade up YouTube channel grade up competitive classes पर जो नहीं जुड़े हैं वो सब्सक्राइब कर देंगे ताकि आपका नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन मिलते रहे। जी तो छठे नंबर वाटरमैन ऑफ इंडिया कहा जाता है किसको? जी वाटरमैन ऑफ इंडिया के नाम से किस व्यक्ति को बोलते हैं? बढ़िया सवाल है, तो जल्दी से बता देंगे सभी को मिलकर फटाफट। तो राजेंद्र सिंह, बिल्कुल याद रखें, राजेंद्र राजेंद्र सिंह को बोलते हैं आपका वाटरमैन ऑफ इंडिया के नाम से। और टाइगर मैन ऑफ इंडिया पूछे आपसे, tiger man of India Kailash Sankhala. जी बिल्कुल याद रखें, waterman of India Rajendra Singh. बढ़िया सवाल, अच्छे सवाल है। चलते हैं नेक्स्ट। और आपसे पूछे, बिल्कुल याद रखें, देश का पहला मॉस गार्डन पूछेगा, देश का पहला मॉस गार्डन ने किस राज्य में खोला गया? उत्तराखंड। देश का पहला मॉस गार्डन ने जो खोला गया किस राज्य में? उत्तराखंड। उसी का उद्घाटन किया राजेंद्र सिंह, जो वाटरमैन ऑफ इंडिया के नाम से बोलते हैं। चलते हैं नेक्स्ट सातवें नंबर सवाल पर। सातवां सवाल क्या बोलता है? नेक्स्ट सवाल क्या बोलता है सातवें नंबर का, किसे अटलांटिक महासागर का सबसे बड़ा पूरी तरह से संरक्षित समुद्री रिजर्व घोषित किया गया है? ये आपका सवाल है, किसे अटलांटिक महासागर का सबसे बड़ा पूरी तरह से संरक्षित समुद्री रिजर्व घोषित किया गया है? तो याद रखेंगे आपका आंसर होगा ट्रिस्कान ट्रिस्तान दा कुन्हा। जी बिल्कुल याद रखें, आपका आंसर होगा ट्री ट्रिस्तान Tristan da Cunha, C U N H A, Cunha, यानी क्रिस्तान दा कुन्हा को अटलांटिक महासागर का सबसे बड़ा पूरी तरह से संरक्षित समुद्री रिजर्व घोषित किया गया है। याद रखें इस तरह। फिर से मैं बोलता रहा हूँ आंसर, ट्रिस्तान दा कुन्हा, जो अटलांटिक महासागर की सबसे बड़ी पूरी तरह से संरक्षित समुद्री रिजर्व घोषित किया गया है, बिल्कुल याद रखें। और अटलांटिक महासागर जो सबसे व्यस्त महासागर है, अटलांटिक महासागर यानी उत्तरी अटलांटिक महासागर सबसे व्यस्त महासागर है। और सबसे पूछेगा सवाल कि उत्तरी अटलांटिक महासागर में एक स्थित है मछली उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, जो आपका डांगर बैंक जी बिल्कुल। तो चलते नेक्स्ट आपका आठवें नंबर सवाल पर। आठवां सवाल क्या बोलता है? आठवां सवाल क्या बोलता है कि बाराका परमाणु ऊर्जा संयंत्र अरब देश मतलब कौन सा स्थापित किया है, पहला देश बना है। बराका परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने वाला पहला अरब देश कौन सा बना है, ये सवाल आपका है। तो आपका आंसर होगा यू ए ई, संयुक्त अरब अमीरात। याद रखें ये यू ए ई संयुक्त अरब अमीरात जो बराका परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने वाला पहला अरब देश बना है। जी बिल्कुल इस तरह याद रखें। और संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी अबू धाबी, बिल्कुल याद रखें। जो आपका आईपीएल दो हज़ार बीस का संपन्न हुआ अबू धाबी में, बिल्कुल याद रखें। जो मुंबई ने दिल्ली को हराया था, बिल्कुल याद रखें पाँच विकेट से। चलते हैं नेक्स्ट आपका नौवें नंबर सवाल पर। नौवां सवाल क्या बोलता है कि यूरोपीय संघ ने किस वर्ष तक शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रखा है, ये सवाल आपका है। यूरोपीय संघ ने किस वर्ष तक शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रखा है, तो आंसर आपको होगा 2050 तक। जी याद रखें 2050 तक जो आपका यूरोपीय संघ ने शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रखा है, जो आपका लग्जमबर्ग में, याद रखें जो लग्जमबर्ग में आपका घोषणा किया गया यूरोपीय संघ के द्वारा कि 2050 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य है, बिल्कुल समाप्त करने के लिए, रखने के लिए, बिल्कुल याद रखें। चलते हैं नेक्स्ट दसवें नंबर सवाल पर। दसवां सवाल क्या है कि स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण पुरस्कार उन्नीस में प्रथम राज्य कौन सा है, ये सवाल आपका। स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण पुरस्कार उन्नीस में प्रथम राज्य कौन सा है, ये आपका सवाल है। तो जल्दी से बता देंगे सभी को मिलकर फटाफट आंसर। जी अभी तक जो लाइव क्लास में नहीं आए, लाइव क्लास में जुड़ जाएंगे, शेयर कर देंगे। क्लास स्टार्ट हो गया जो ग्रेड अप कॉम्पिटिटिव क्लासेस की ओर से आपको सुबह सात बजे दिया जाता है। सभी एग्जाम के लिए NTPC railway group D, SSC, आपका बिहार पुलिस, BIHAR_DAROGA का एग्जाम जो नेक्स्ट होने वाला पीटी, उसके लिए बिल्कुल तो सभी मोस्ट क्वेश्चन है। जीके जीएस एक ही होता है, लेकिन आपका जो ऐसा नहीं कि आपका एनटीपीसी के ही लिए, लेकिन आपको सभी एग्जाम के लिए काम देगा। तो शुरू से अंत तक बने रहेंगे। बिहार पुलिस का एग्जाम हो या आपका BIHAR_DAROGA हो या SSC हो, जो यानी सभी एग्जाम के लिए जो मोस्ट चालीस क्वेश्चन बनाए गए, तो शुरू से अंत तक बने रहेंगे और कॉपी में नोट करते जाएंगे फटाफट जल्दी से आप लोग। और अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल GRADE UP COMPETITIVE CLASSES को जो सब्सक्राइब नहीं किए वो सब्सक्राइब कर देंगे ताकि आपका नोटिफिकेशन मिलते रहे, और फटाफट लाइक भी कर देंगे। दसवें दसवें सवाल, स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण पुरस्कार उन्नीस में प्रथम राज्य कौन सा है, ये आपका सवाल है। तो तमिलनाडु। जी याद रखें आपका आंसर होगा तमिलनाडु। बिल्कुल याद रखें तमिलनाडु जो स्वच्छ स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण पुरस्कार उन्नीस में प्रथम राज्य है। जी बिल्कुल, जो आपका प्रथम रैंक प्राप्त किया है, आप प्राप्त यानी एक प्रथम जिला पूछिए कौन सी है स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण पुरस्कार दो उन्नीस में, ए, स्वच्छ सबसे प्रथम मतलब कौन सा जिला भारत का, तो पेड्डापल्ली। जी पेड्डापल्ली जो तेलंगाना का है, याद रखेंगे, जो स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण पुरस्कार दो उन्नीस में प्रथम स्थान प्राप्त किया, प्रथम जिला बना है पेड्डापल्ली तेलंगाना में, और राज्य पूछे तमिलनाडु। चलते नेक्स्ट ग्यारह नंबर सवाल पर। ग्यारहवां सवाल क्या बोल रहा है, बारहवां आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप दो उन्नीस में गोल्डन बॉल पुरस्कार किसको दिया गया है, ये आपका सवाल है। बारहवां आईसीसी वर्ल्ड जो आपका आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप दो उन्नीस में गोल्डन बॉल पुरस्कार किसको दिया गया, ये आपका सवाल है। तो जल्दी से बता दें सभी को मिलकर फटाफट। जी मोस्ट है, बढ़िया सवाल है, सभी को बता देंगे, जल्दी से बता देंगे सभी को मिलकर जी। और अभी तक जो लाइक नहीं किए लाइक कर देंगे, फटाफट शेयर कर देंगे जी। बढ़िया सवाल, सभी मोस्ट है, शुरू से अंत तक बने रहेंगे, बीच में कहीं जाएंगे नहीं आप लोग जी। और शेयर कर दीजिए, क्लास स्टार्ट हो गया है। और कलम और कॉपी साथ रखेंगे, नोट करते जाएंगे, क्योंकि सभी बड़ी बढ़िया सवाल है, मोस्ट है, जो ग्रेड अप कॉम्पिटिटिव क्लासेस की ओर से आपको दिया जाता है डेली सुबह सात बजे जी। तो याद रखें आपका बारहवां आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप दो हज़ार उन्नीस से में गोल्डन बॉल का पुरस्कार दिया गया आपको, तो मिचेल स्टार्क। जी बिल्कुल, मिचेल स्टार्क को दिया गया जी गोल्डन बॉल का अवार्ड, बिल्कुल याद रखें। और जो ऑस्ट्रेलिया के रहने वाले हैं, सर्वाधिक विकेट सत्ताईस विकेट लिए हैं, बिल्कुल याद रखें सत्ताईस विकेट इन्होंने आईसीसी वर्ल्ड कप क्रिकेट जो बारहवां हुआ आपका दो उन्नीस में, जो पूरे मैच में सत्ताईस विकेट लिया मिचेल स्टार्क जो ऑस्ट्रेलिया के रहने वाले हैं, जो गोल्डन बॉल पुरस्कार दिया गया। अगर आपसे पूछते कि सर्वाधिक रन जो बनाया रोहित शर्मा छः सौ अड़तालीस रन, सर्वाधिक रन पूछे आईसीसी वर्ल्ड कप बारहवां जो हुआ दो उन्नीस में तो सर्वाधिक रन कौन बनाया? तो रोहित शर्मा 648 रन बनाया था और सर्वाधिक शतक भी लगाया था रोहित शर्मा, पाँच शतक। जी बिल्कुल याद रखें। और इन्होंने, इनको जो दिया गया गोल्डन बैट पुरस्कार। जी पूछेगा सवाल, बारहवां आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप दो उन्नीस में गोल्डन बैट पुरस्कार किसको दिया दिए गए तो रोहित शर्मा। और गोल्डन बॉल पुरस्कार तो मिचेल स्टार्क। बढ़िया सवाल है, याद रखिए। और उसमें जो आपका फाइनल जो मैच हुआ था ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच, जी बिल्कुल याद रखें, जिसमें player of the final match दिया गया था बेन स्टोक्स को। Player of the final match Ben Stokes को दिया गया था, जो आपका दो उन्नीस का आईसीसी वर्ल्ड कप क्रिकेट हुआ फाइनल मैच में। जी बिल्कुल इस तरह याद रखें, सभी मोस्ट है। और पहली बार विजेता इंग्लैंड, जो दो उन्नीस का आईसीसी वर्ल्ड कप क्रिकेट जीता, विजेता देश बना इंग्लैंड, न्यूजीलैंड को हराया था बिल्कुल है। और अब बारहवां आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप जो दो उन्नीस हुआ उसमें कुल दस टीमें भाग ली थी, भाग लिया था। और जो आयोजन हुआ था इंग्लैंड और वेल्स में हुआ था आईसीसी वर्ल्ड कप क्रिकेट दो उन्नीस का बारहवां संस्करण इंग्लैंड और वेल्स में हुआ था, बिल्कुल याद रखें। और दो हज़ार तेईस का जो होगा आपका आईसीसी वर्ल्ड कप क्रिकेट तो आपका इंडिया में होगा। बिल्कुल चलते हैं नेक्स्ट बारहवें नंबर सवाल पर। तो इस तरह बने रहेंगे शुरू से अंत तक और नोट करते जाएंगे। बढ़िया सवाल सभी बनाया गया जो आपका एनटीपीसी पर टपकेगा छपेगा। तो पर बारहवां सवाल क्या बोल रहा है, रिचर्ड डॉक्सिन, रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार किसको दिया गया, ये सवाल आपका है। जी रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार किसको दिया गया, तो जल्दी से बता देंगे। इसका आंसर जो होगा जावेद अख्तर। जी बिल्कुल याद रखिए, जावेद अख्तर को दिया गया। जी जावेद अख्तर को दिया गया आपका जो फिल्म जगत के जो कवि हैं, लेखक हैं जावेद अख्तर, जो रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार दिया गया दो हज़ार बीस का। बढ़िया सवाल याद रखें, जो यह पुरस्कार विज्ञान, शिक्षा और मनोरंजन के क्षेत्र में धर्मनिरपेक्षता और वैज्ञानिक सोच को बढ़ावा देने के लिए हेतु प्रदान किया जाता है। जावेद अख्तर यह पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय हैं, बिल्कुल याद रखें। रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार दो हज़ार बीस किसको दिया गया? जावेद अख्तर पहली बार ये भारतीय बने जावेद अख्तर पुरस्कार प्राप्त करने वाले। तो चलते हैं नेक्स्ट आपका तिरानवे नंबर सवाल पर। तिरानवा सवाल क्या बोलता है आपका, छठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ आपका छठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस में सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का अवार्ड किसको दिया गया है, ये सवाल है आपका। यहाँ पूरा क्वेश्चन नहीं बन पाया है, नहीं लिखा पाया है, तो मैं क्वेश्चन को पढ़ दे रहा हूँ, तो आप लोग सुनेंगे ध्यान से। सवाल क्या बोलता है, छठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दो उन्नीस में सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का अवार्ड किसको दिया गया? हिंदी फिल्म का पुरस्कार किसको दिया गया? तो अंधाधुन को। जी याद रखें, अंधाधुन को दिया गया आपका छठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस में सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का अवार्ड किसको दिया गया? तो अंधाधुन, बिल्कुल याद रखें।
और आपसे क्या पूछेगा सवाल? जी, अंधाधुन को दिया गया सर्वश्रेष्ठ हिंदी फ़िल्म का पुरस्कार। और सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म पूछेगा जो गुजराती फ़िल्म हेलोर, बिल्कुल याद रखेंगे। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पूछेगा आयुष्मान खुराना एवं विक्की कौशल को। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री कृति सुरेश, जो छठवें राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार दो उन्नीस में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री कृति सुरेश को दिया गया। और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक जो उन्नीस का छठवें राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार में आदित्य धर को, जो उरी फ़िल्म के निर्देशक हैं। तो इस तरह याद रखें। चलते नेक्स्ट आपका चौदहवें नंबर सवाल पर। चौदहवां सवाल क्या बोलता है? वर्ष दो हज़ार बीस में क्रिकेट के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार किसको दिया गया है? जी बढ़िया सवाल, मोस्ट है, जल्दी से बता देंगे सभी को मिलकर कि वर्ष दो हज़ार बीस में क्रिकेट के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार किसको दिया गया। जी बढ़िया सवाल, जल्दी से बता देंगे सभी को मिलकर, फटाफट आंसर दे देंगे। जो मिला भारतीय क्रिकेटर पुरुष किसको मिला, <clears throat> ये आपका सवाल है, जल्दी से आंसर दे देंगे। जी तो आंसर याद रखें आपका जहीर खान को। जी बिल्कुल याद रखें, जहीर खान को दिया गया आपका वर्ष दो हज़ार बीस में क्रिकेट के क्षेत्र में पद्मश्री जहीर खान। बढ़िया सवाल, और नोट भी कर लेंगे क्योंकि सभी मोस्ट सवाल बनाए गए। जहीर खान को दिया गया क्रिकेट के क्षेत्र में आपका पद्मश्री पुरस्कार, बिल्कुल याद रखें सबसे छोटा पुरस्कार है पद्मश्री भारत का, जो 118 व्यक्तियों को व्यक्तियों को दिया गया, जिसमें मोस्ट आपका सवाल पूछता है क्रिकेट के क्षेत्र में किसको मिला, तो जहीर खान। और पूछिए आपसे हॉकी के क्षेत्र में किसको मिला, तो एपी गणेश। और महिला में हॉकी के क्षेत्र में किसको मिला, रानी रामपाल को भी मिला बिल्कुल। और शूटिंग में जीतू राय को मिला। ये सवाल पूछा एनटीपीसी, तो उसी पर मैंने एक सवाल और बना दिया, बिल्कुल याद रखें। तो चलते हैं नेक्स्ट आपका पंद्रहवें नंबर सवाल पर। पंद्रहवां सवाल की राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत कब से हुई, ये सवाल है। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत कब से हुई, ये सवाल है। तो जल्दी से बता देंगे सभी के मिलकर फटाफट आंसर दे देंगे। जी तो आंसर होगा आपका, याद रखें रखेंगे 12 अप्रैल 2005। जी 12 अप्रैल 2005 याद रखेंगे राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत हुई थी। तो चलते हैं नेक्स्ट आपका सोलहवें नंबर सवाल पर। सोलहवां सवाल का बोला कि ऑल इंडिया सर्विसेज के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है, ये सवाल आपका है। ऑल इंडिया सर्विसेज के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है, तो याद रखें राष्ट्रपति करता है। जी सभी सवाल आपका रेलवे में पूछा हुआ सवाल है, मैं जो आपका आज ऑनलाइन क्लास में बता रहा हूँ जी ऑनलाइन लाइनर के रूप में जी आपका। तो ऑल इंडिया सर्विसेज के सदस्यों की नियुक्ति जो करता है वो राष्ट्रपति करता है, बिल्कुल याद रखिए। और राष्ट्रपति पूछे हमारे कहाँ से लिया गया, तो अमेरिका के संविधान से लिया गया। बिल्कुल याद रखें, राष्ट्रपति का पद होगा अनुच्छेद बावन बोलता है, और संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, ये अनुच्छेद तिरपन के बोलता है, बिल्कुल याद रखें। और चौवन राष्ट्रपति का निर्वाचन जो होता है आपका अनुच्छेद चौवन बोलता है। तो इस तरह आपसे एग्जाम में पूछते रहता है। बिल्कुल राष्ट्रपति शपथ लेता है अनुच्छेद साठ, और राष्ट्रपति पर जो महाभियोग की प्रक्रिया अनुच्छेद इकसठ, इस तरह याद रखें। और राष्ट्रपति के जो क्षमादान की शक्ति जो दी गई है अनुच्छेद बहत्तर में। तो चलते हैं नेक्स्ट आपका सत्रह नंबर सवाल पर। और राष्ट्रपति के चुनाव में जो भाग लेते हैं आपको मालूम होगा, राष्ट्रपति के चुनाव में जो भाग लेते हैं आपका लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। और राष्ट्रपति का निर्वाचन मंडल की प्रक्रिया कहाँ से लिया गया, तो आयरलैंड से लिया गया। इस तरह भी याद रखेंगे। सत्रहवें सवाल, एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? जी बढ़िया सवाल, एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा? तो बोर्नियो। जी याद रखें, बोर्नियो आपका एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है बोर्नियो। और आपसे क्या पूछा है कि विश्व का सबसे बड़ा द्वीप, तो ग्रीनलैंड, जो आपका याद रखें ग्रीनलैंड जो कनाडा का हिस्सा है उस पर अधिकार है, बिल्कुल याद रखें कनाडा नहीं डेनमार्क का हिस्सा है, ग्रीनलैंड पर अधिकार है डेनमार्क, बिल्कुल याद रखें। जो एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप बोर्नियो और विश्व का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड, जी बिल्कुल याद रखें। चलते हैं नेक्स्ट आपका अठारहवें नंबर सवाल पर। अठारहवां सवाल की ग्रेट आर्टिजियन बेसिन किस देश में अवस्थित है? ग्रेट आर्टिजियन बेसिन किस देश में अवस्थित है? बढ़िया सवाल बता देंगे तो आंसर आपको होगा ऑस्ट्रेलिया। जी ऑस्ट्रेलिया। हम लोग को आर एन आर करने की जरूरत है, जी के रटने की जरूरत नहीं है, CURRENT AFFAIRS रटने की जरूरत नहीं, रीड एंड रिवीजन करने की जरूरत है। तो आप एक डेली क्लास में बने रहेंगे तो आपकी जी के मजबूत हो जाएगा। इसी तरह बिल्कुल एक बार पढ़ेंगे तो नहीं, एक बार से नहीं दो बार उस पर फोकस करते रहेंगे, बार बार, एक बार दो बार चार बार, तो तब भी आपका जी के माइंड में बनेगा, जी के आपका माइंड में घुसेगा बिल्कुल। तो ग्रेट आर्टिजियन बेसिन किस महाद्वीप में? तो ऑस्ट्रेलिया में याद रखें। और ऑस्ट्रेलिया जो एक प्रवाल भित्ति है ग्रेट बैरियर रीफ, बिल्कुल विश्व के सबसे जो आपका बड़ा प्रवाल भित्ति का नाम great riviere, great barrier reef, जो आपका ऑस्ट्रेलिया में जो प्रशांत महासागर में स्थित है, बिल्कुल इस तरह याद रखें। चलते हैं नेक्स्ट आपका उन्नीसवें नंबर सवाल पर। उन्नीसवां सवाल क्या है कि तिब्बती लोग किससे, किसे चोमोलंग, चोमोलुंगमा कहते हैं? बिल्कुल ये सवाल आपका कि तिब्बती लोग किसे चोमोलुंगा कहते हैं, मतलब कौन सी चोटी को, कौन सी पर्वत को चोमोलुंगा के नाम से बोलते हैं, ये सवाल आपका है। तो माउंट एवरेस्ट, जी बिल्कुल याद रख-, याद रखें माउंट एवरेस्ट, एवरेस्ट माउंट एवरेस्ट को विश्व तिब्बती लोग जो है ना आपका चोमोलुंगमा के नाम से बोलते हैं, देवताओं की देवी बोलते हैं। आपका देवताओं की देवी, बर्फ की देवी माउंट एवरेस्ट को तिब्बत के लोग बोलते हैं चोमोलुंगमा, बिल्कुल ही याद रखिए। चलते नेक्स्ट आपका, अब इसकी सबसे ऊंची चोटी जो माउंट एवरेस्ट है जो 8850 मीटर ऊंचा है, बिल्कुल याद रखें। चलते नेक्स्ट बीसवें नंबर सवाल पर। बीसवां सवाल क्या बोलता है, किस साल उन्नीस सौ उनहत्तर में बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था? मतलब कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था, ये आपका सवाल है। उन्नीस सौ उनहत्तर में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ, तो याद रखिए आपका चौदह बैंकों का। जी बिल्कुल, इंदिरा गांधी के समय हमारे देश की जो शेरनी थी इंदिरा गांधी के समय उन्नीस सौ उनहत्तर में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था और छः अन्य बैंकों का राष्ट्रीयकरण पूछे उन्नीस सौ अस्सी, छः अन्य बैंकों का राष्ट्रीयकरण जो पूछा आप पूछेगा उन्नीस सौ अस्सी में हुआ था, बिल्कुल याद रखें। तो चलते नेक्स्ट इक्कीसवें नंबर सवाल पर। जी बने रहेंगे शुरू से अंत तक, जो अभी तक लाइक नहीं किए लाइक कर देंगे, फटाफट शेयर कर देंगे। क्लास स्टार्ट हो गया और हमारे grade up grade up competitive classes पर जो नए जुड़े हैं सब्सक्राइब कर देंगे ताकि आपका नोटिफिकेशन मिलते रहे। जी बिल्कुल, जब तक आपका एक हज़ार सब्सक्राइबर नहीं होगा जब तक मैं एम सी क्यू के रूप में नहीं लेकर आऊँगा, एम सी क्यू के रूप में लेकर आऊँगा तब जब आपका एक हज़ार पूरे सब्सक्राइबर हो जाएगा। जी बिल्कुल, नज़दीक समय है, ज़्यादा टाइम नहीं आपका है, मात्र बीस से तीस सब्सक्राइबर घट रहा है आपका। जो ऑनलाइन क्लासेस चलेगा सीधे आपका डिजिटल बोर्ड के माध्यम से। जी बिल्कुल, तो बीस से तीस आपका सब्सक्राइबर कम रहा है, इसकी वजह से आपका ऑनलाइन क्लासेस जो एमसीक्यू के रूप में मैं नहीं दे पा रहा हूँ, ऑन वन लाइनर के रूप में दे रहा हूँ। तो जब एमसीक्यू के रूप में तब दूंगा जब एक हज़ार पूरे सब्सक्राइबर हो जाएंगे, तो आपका फटाफट और ज़बरदस्त मिलेगा आपको एमसीक्यू के रूप में जीके जीएस और स्टेटस रसगुल्ले मिलेंगे, करंट अफेयर मिलेंगे, उसमें मज़ा आएगा आपको। बिल्कुल इक्कीसवें सवाल, क्राई क्राई किसका संक्षेपण है, ये आपका सवाल है। जी A N T P C सवाल पूछ चुका भी है, बिल्कुल याद रखेंगे। क्राई सी आर वाई जिसको बोलते हैं किसका संक्षेपण है, तो याद रखेंगे जो चाइल्ड रिलीफ एंड यू, बिल्कुल क्राई किसका संक्षेपण है, तो child relief and and you, बिल्कुल याद रखें। यानी कहने का मतलब सी से चाइल्ड पढ़ लेंगे, child child relief child relief and you, ये आपका सी आर वाई का पूर्ण रूप होता है। बिल्कुल जो बच्चों से संबंधित है। अगर आपसे एग्जाम में पूछे क्राई तो सी का मतलब चाइल्ड, are का मतलब रिलीफ, वाई का मतलब जो यू होता है एंड you, बिल्कुल याद रखें। चलते हैं नेक्स्ट बाईसवें नंबर सवाल पर।
बाईसवां सवाल क्या बोलता है आपका? मुद्रास्फीति में सबसे अधिक फायदा किसको होता है? ये सवाल आपका है। मुद्रास्फीति में सबसे अधिक फायदा होता है तो लेनदार को कि ऋणी को? ऐसे आपको ऑप्शन देगा मुद्रास्फीति में किस सबसे अधिक फायदा किसको होता है, ऋणी को होता है कि लेनदार को होता है? जी बिल्कुल, ऐसे पूछेगा सवाल आपका ऑप्शन देगा तो ऋणी को मारेंगे, ऋणी, ऋणी को सबसे ज़्यादा आपका फायदा होता है मुद्रास्फीति में। तो चलते हैं नेक्स्ट आपका तेईसवें नंबर सवाल पर। तेईसवां सवाल क्या है? सेनवैट का संबंध किससे है? जी बिल्कुल, सेनवैट का संबंध किससे है, ये आपका सवाल है। तो जल्दी से बता देंगे सभी को मिलकर फटाफट। अभी तक जो लाइव क्लास नहीं जुड़े हैं, लाइव क्लास में जुड़ जाएंगे, शेयर कर देंगे। क्लास स्टार्ट हो गया। जो चालीस मोस्ट आपका क्वेश्चन है एनटीपीसी पर आधारित है, जो नेक्स्ट एग्जाम होगा उस पर आधारित बनाया गया है। चालीस मोस्ट करंट अफेयर विथ स्टैटिस्टिक्स रसगुल्ले सभी मिलेंगे आपको, तो शुरू से अंत तक बनेंगे। तो सेनवैट का संबंध किससे है? तो याद रखें उत्पाद शुल्क से। जी बिल्कुल, उत्पाद आपका शुल्क से संबंधित है सेनवैट। जो उत्पाद शुल्क एक आप प्रत्यक्ष कर है, बिल्कुल याद रखें। चलते हैं नेक्स्ट आपका चौबीसवें नंबर सवाल पर। चौबीसवां सवाल क्या बोलता है कि चौबीसवां सवाल क्या बोलता है कि एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को गठित होने के बाद आंध्र प्रदेश का प्रथम राज्यपाल किसको बनाया गया था? ये आपका सवाल है। आंध्र प्रदेश गठन जब हुआ एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, तो उसके बाद आंध्र प्रदेश का प्रथम राज्यपाल किसको बनाया गया था? ये सवाल है। जल्दी से बता देंगे सभी को मिलकर फटाफट है। जी बढ़िया सवाल है, मोस्ट है। तो आपका सी एम त्रिवेदी, याद रखें C M Trivedi, C M Trivedi को बनाया गया था जब आंध्र प्रदेश गठित हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। उसके बाद वहाँ का राज्यपाल प्रथम बनाया गया था सी एम त्रिवेदी, बिल्कुल याद रखें। और सवाल पूछता है कि आंध्र प्रदेश को किसके आधार पर गठित किया गया था, तो भाषा के आधार पर। जी बिल्कुल याद रखें। और जो उन्नीस सौ छप्पन में आपका एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को गठित हुआ था। तो चलते हैं नेक्स्ट पच्चीसवें नंबर सवाल पर। पच्चीसवां सवाल क्या बोलता है कि खुरदाद साल उत्सव जी संबंधित है किससे, यानी खुरदाद साल उत्सव मनाया जाता है किसके द्वारा? जी ये सवाल आपका, जो खुरदाद साल उत्सव किसके द्वारा मनाया जाता है, तो याद रखें पारसियों के द्वारा। जी बिल्कुल याद रखें, यानी पारसियों के द्वारा आपको मनाया जाता है खुरदाद साल उत्सव। तो चलते नेक्स्ट आपका छब्बीसवें नंबर सवाल पर।
छब्बीसवां सवाल क्या बोलता है कि मालदीव की आधिकारिक भाषा क्या है? जी बिल्कुल याद रखें, मालदीव की आधिकारिक भाषा क्या है, ये आपका सवाल है। तो जल्दी से बता देंगे सभी को मिलकर फटाफट। तो आंसर याद रखें, देवी, दिवही, दिवही आपका मालदीव की आधिकारिक भाषा है। जी बिल्कुल याद रखें। चलते हैं नेक्स्ट, और मालदीव की राजधानी माले पूछिए, बिल्कुल याद रखें मालदीव की राजधानी माले और इसका रुपया मुद्रा है। नेक्स्ट क्या पूछे आपका, सत्ताईसवें नंबर सवाल पर चलते हैं हम लोग। सत्ताईसवां सवाल क्या बोलता है कि भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में चार पशु दिखाई देते हैं। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में चार पशु जो दिखाई देते हैं, ये सवाल आपका है। तो चौथा पशु कौन सा है? जी बिल्कुल, यहाँ पे थोड़ा सा मिक्स प्रिंट हुआ, तो चौथा पशु का नाम बताना है आपको, जल्दी से बता देंगे। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में चार पशु दिखाई देते हैं, तो चौथा पशु कौन सा है, ये सवाल आपका है। तो जल्दी से बता देंगे। कहने का मतलब भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में जो चार पशु दिखाई देते हैं, जिसमें पहला शेर है, दूसरा हाथी है, तीसरा घोड़ा है, तो चौथा कौन सा है, ये आपका सवाल है। तो चौथा याद रखें आपका बैल होगा। जी बिल्कुल याद रखें, आपका आंसर कौन सा होगा, चौथा में बैल होगा। चलते हैं नेक्स्ट अट्ठाईसवें नंबर सवाल पर। अट्ठाईसवां सवाल क्या बोलता है आपका कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा निधि स्थित है कहाँ में, ये आपका सवाल है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा नीति मुधि, ए, मुद्रा निधि कहाँ में अवस्थित है, ये आपका सवाल है। तो याद रखें वाशिंगटन डीसी में, वाशिंगटन आपका डीसी में स्थित है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा निधि स्थित, बिल्कुल याद रखेंगे। और वाशिंगटन डीसी जो आपका पोटोमैक नदी के किनारे अवस्थित है, और वाशिंगटन डीसी, डीसी का पूर्व डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, बिल्कुल इस तरह याद रखेंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट उनतीसवें नंबर सवाल पर। उनतीसवां सवाल क्या बोल रहा है आपका कि कोलकाता और आगरा के बीच पहली बार टेलीग्राम लाइन की शुरुआत कब से हुई, ये आपका सवाल है। ये आपका सवाल है कि कलकत्ता और आगरा के बीच से पहली टेलीग्राफ लाइन की शुरुआत कब हुई। टेलीग्राफ लाइन पढ़ेंगे, इसको टेलीग्राफ पढ़ेंगे, आज ज़्यादा मिक्स प्रिंट हुआ। टेलीग्राफ लाइन की शुरुआत कब हुई, ये आपका सवाल है। कोलकाता और आगरा के बीच पहली टेलीग्राफ लाइन की शुरुआत कब हुई, तो याद रखें अठारह सौ चौवन। एक हजारों बार पूछा आपका एग्जाम में, याद रखेंगे। कोलकाता और आगरा के बीच पहली टेलीग्राफ लाइन की शुरुआत अठारह सौ चौवन में हुई थी। जी उस समय भारत का जो गवर्नर जनरल जो था आपका ब्रिटिश गवर्नर जनरल जो लॉर्ड डलहौजी के समय में, बिल्कुल याद रखें। चलते हैं नेक्स्ट आपका तीसरे नंबर सवाल पर।
तीसरा नंबर सवाल क्या है कि कारगिल नाम एक काफ़ी प्रसिद्ध जगह है। बिल्कुल, कारगिल नाम एक काफ़ी प्रसिद्ध जगह है, तो ये है क्या है ये आपका बताना है। कारगिल नाम एक जो है काफ़ी प्रसिद्ध है, इसका मतलब है क्या, ये आपका पहाड़ है, सड़क है, रोड है, इस तरह आपसे ऑप्शन देगा। तो याद रखेंगे कारगिल नाम एक काफ़ी प्रसिद्ध है, तो एक प्रकार का एक, एक क्या एक झील है। जी बिल्कुल याद रखेंगे, एक झील है, बिल्कुल याद रखेंगे। तो चलते हैं <clears throat> next आपका इकतीसवें नंबर सवाल पर। इकतीसवां सवाल क्या है कि गुजरात में आनंद प्रसिद्ध है किसके लिए? गुजरात में एक जगह है आनंद जो प्रसिद्ध है, किसके लिए प्रसिद्ध है? तो आप आंसर याद रखें दूध उत्पादन के लिए। जी बिल्कुल, आपका दूध उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है आपका गुजरात में आनंद जो है, गुजरात में आनंद जो है आपका प्रसिद्ध है दूध उत्पादन के लिए। बिल्कुल बढ़िया, याद रखिए इस तरह। और गुजरात राज्य का गठन एक मई उन्नीस सौ साठ, महाराष्ट्र राज्य का गठन एक मई उन्नीस सौ साठ, जो गुजरात और आपका महाराष्ट्र यानी महाराष्ट्र और गुजरात जो बम्बे प्रांत को विभाजित करके गुजरात और महाराष्ट्र राज्य का गठन किया गया था। गरबा डांडिया किस राज्य का लोक नृत्य है? तो गुजरात का। बिल्कुल याद रखें, सवाल एक पूछ रहा है आपका लोक नृत्य से, तो गरबा डांडिया किस राज्य का लोक नृत्य है? तो आपका गुजरात का। बिल्कुल इस तरह याद रखें, गुजरात की राजधानी गांधीनगर जो आपका साबरमती नदी किनारे अवस्थित है। चलते हैं नेक्स्ट आपका बत्तीसवें नंबर सवाल पर। और एक वायु चक्रवात आया था जून 2020 में, जो आपका चक्रवात आया था वायु, तो कौन सी राज्य में? तो वायु गुजरात में जो प्रभावित किया था। बिल्कुल याद रखें। चलते हैं नेक्स्ट बत्तीसवें नंबर सवाल पर। हवा के परागण को क्या कहते हैं, ये सवाल है बत्तीस नंबर का। हवा के परागण को क्या कहा जाता है, ये आपका सवाल है। तो याद रखें एनिमोफिली, एनिमोफिली याद रखेंगे हवा का परागण कहलाता है। जल का परागण पूछे तो हाइड्रोफिली, तो इस तरह याद रखेंगे जल का परागण हाइड्रोफिली, हवा का परागण एनिमोफिली। तो इस तरह आप ट्रिक से पकड़ सकते हैं। हवा की गति जो मापा जाता है एनिमोमीटर से, ये आपको मालूम होगा तो इस पर आप पकड़ सकते हैं। हवा की गति एनिमोमीटर, तो हवा के परागण एनिमोफिली, तो इस तरह याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट आपका तैंतीसवें नंबर सवाल पर। तैंतीसवां सवाल क्या बोलता है कि हाइजीन विज्ञान संबंधित है किससे? ये सवाल है, हाइजीन विज्ञान संबंधित है किससे? तो याद रखें स्वास्थ्य से संबंधित है आपका। हाइजीन विज्ञान किससे संबंधित है? तो स्वास्थ्य से संबंधित है। चलते हैं नेक्स्ट आपका चौंतीसवें नंबर सवाल पर। चौंतीसवां सवाल क्या बोलता है आपका?
राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन लिया गया कहाँ से? ये सवाल है आपका। राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन किस देश से लिया गया, ये आपका सवाल है। तो याद रखें दक्षिण अफ्रीका से। जी बिल्कुल याद रखेंगे, दक्षिण अफ्रीका के संविधान से आपको लिया गया राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन। ये सवाल पूछा आपका मेंस में पूछा आपका BIHAR_DAROGA में जी, और कई बार मैंने पूछने से पहले कई बार ऑफलाइन क्लासेज में हजारों बार बताया है बिल्कुल। तो ये याद रखें राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन जो लिया गया दक्षिण अफ्रीका से, और संविधान में संशोधन कहाँ से लिया गया? तो दक्षिण अफ्रीका से। बिल्कुल याद रखें इस तरह संविधान में संशोधन जो आपका बोलता है पहली बार उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था जी बिल्कुल, जो आपका नौवीं अनुसूची में शामिल है। संविधान में प्रथम संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन जो हुआ नौवीं अनुसूची में शामिल है, और भाग बीस बोलता है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ बोलता है संविधान में संशोधन करने का अधिकार किसको है? तो संसद को अधिकार है। चलते हैं नेक्स्ट पैंतीसवें नंबर सवाल पर। पैंतीसवां सवाल क्या बोलता है कि मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट के रूप में पुनः संग्रहित होता है, मतलब किसके रूप में होता है, ये आपका सवाल है। मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट के रूप में पुनः संग्रहित होता है तो ग्लाइकोजन में। जी बिल्कुल याद रखें, ग्लाइकोजन में आपका पुनः संग्रहित होता है मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट। बिल्कुल चलते हैं नेक्स्ट आपका छत्तीसवें नंबर सवाल पर। छत्तीसवां सवाल क्या बोल रहा है कि अधातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होता है, ये आपका सवाल है। जल्दी से बता दें, कमरे यानी अधातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहता है, होती है, वो कौन सी है? तो आपका आंसर होगा ब्रोमीन। जी बिल्कुल याद रखें, ये कई बार सवाल पूछा भी है, पूछते रहता भी, तो याद रखिए अधातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में जो होती है वो ब्रोमीन होती है। चलते हैं नेक्स्ट आपका सैंतीसवें नंबर सवाल पर। जो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देंगे हमारे YouTube channel GRADE UP COMPETITIVE CLASSES पर जो नए जुड़े हैं वो सब्सक्राइब कर देंगे और फटाफट लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे। क्लास स्टार्ट है जो लास्ट की ओर बढ़ रहा है आपका, बिल्कुल तो शुरू से अंत तक बनाएँगे। सुबह में सात बजे आपको दिया जाता है डेली मास्ट। आज का चालीस क्वेश्चन है जो एनटीपीसी पर आधारित है, जो आपका एग्जाम में टपकता है, छपता है, बिल्कुल जो सभी एग्जाम के लिए बनाया गया है। सैंतीसवां नंबर सवाल, भार का ऐसे मात्रक क्या होता है? जी ये सवाल है, भार का ऐसे मात्रक क्या होता है? तो न्यूटन। जी बिल्कुल याद रखें, भार का ऐसे मात्रक न्यूटन होता है, बल का ऐसे मात्रक न्यूटन होता है। तो इस तरह याद रखें, आपका एग्जाम में पूछता रहता है। प्रिंसिपिया पुस्तक कौन लिखा? तो न्यूटन लिखा था सोलह सौ सतासी में प्रिंसिपिया पुस्तक, बिल्कुल याद रखें। चलते हैं नेक्स्ट आपका अड़तीसवें नंबर सवाल क्या है? अड़तीसवां सवाल की V L S I, G V L S I का पूर्ण रूप क्या होता है? तो याद रखें वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। जी बिल्कुल याद रखें, आपका मैं बोल दे रहा हूँ, आप लोग लिख लेंगे, नोट कर लेंगे। वी एल एस आई का पूर्ण रूप क्या होता है? Very large scale integration, integration बिल्कुल याद रखें। फिर से मैं बोल रहा हूँ, वी का मतलब वेरी, एल का मतलब लार्ज, एस का मतलब स्केल और आई का मतलब एंट्री, इंटीग्रेशन। तो इस तरह याद रखें वी एल एस आई का पूर्ण रूप। चलते हैं नेक्स्ट आपका उनचालीसवें नंबर सवाल पर।
उनचालीसवां सवाल क्या बोल रहा है कि कंप्यूटर किसके बिना काम नहीं कर सकती है? ये आपका सवाल है जी। कंप्यूटर किसके बिना काम नहीं कर सकती है? तो सी पी यू के द्वारा, सी ई पी के बिना काम नहीं कर सकती है कंप्यूटर। बिल्कुल याद रखें, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जिसको बोलते हैं, बिल्कुल कंप्यूटर किसके बिना काम नहीं कर सकती है? तो सी पी यू के, बिल्कुल। और जो मस्तिष्क के रूप में जो काम करता है आपका सी पी यू, कंप्यूटर का मस्तिष्क के रूप में कौन काम कौन सा काम करता है? तो सी पी यू काम करता है। चलते हैं नेक्स्ट और लास्ट सवाल है चालीसवें नंबर सवाल पर। चालीसवां सवाल क्या बोल रहा है कि आपका ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी कौन सी है? ये आपका सवाल है, ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी कौन सी है? तो सरस्वती। याद रखें आपका सरस्वती जो आपका सबसे पवित्र नदी है ऋग्वेद में। और पूछिएगा ऋग्वेद में किस नदी का उल्लेख एक बार हुआ? गंगा, तीन बार यमुना, सर्वाधिक बार पूछेगा तो सिंधु। बिल्कुल याद रखें इस तरह तीन सवाल आपसे एग्जाम में टपकता है, छपता है। बिल्कुल याद रखें ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी सरस्वती, ऋग्वेद में किस नदी का उल्लेख एक बार हुआ? गंगा। ऋग्वेद में किस नदी का उल्लेख तीन बार हुआ? यमुना। और किस नदी का उल्लेख सर्वाधिक बार हुआ? तो सिंधु नदी। तो इस तरह आप याद रखेंगे। जो आज का मोस्ट चालीस क्वेश्चन मिला जरूर बता देंगे आप लोग जल्दी से फटाफट कैसा लगा आज का मोस्ट सवाल शुरू से अंत तक है। आप जो ऑनलाइन क्लास में बने रहे तो बता देंगे जल्दी से फटाफट कैसा लगा। और कल फिर मिलेंगे इसी दिन इसी टाइम पर, बिल्कुल आपका सुबह सात बजे। तो आज जरूर बताएंगे कमेंट बॉक्स में। और अभी तक जो लास्ट जाते जाते सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब कर देंगे हमारे YouTube channel grade up competitive class पर जो नए जुड़े हैं वो सब्सक्राइब कर देंगे। और जो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देख रहे थे आप लोग ऑनलाइन क्लासेस में, तो फटाफट लाइक कर देंगे जो अभी तक लाइक नहीं किए हैं। जी बिल्कुल शेयर करेंगे अपने दोस्तों के बीच, अधिक से अधिक शेयर करें लिंक को, ताकि आपका ग्रेड जो ग्रेड अप कॉम्पिटिटिव क्लासेस की ओर से जो आपको लाइव क्लासेस दिया जाता है उसमें भाग लें। बिल्कुल। तो नेक्स्ट डे मिलूंगा। आज के लिए दिन, आज का दिन आप लोग के लिए मंगलमय हो। फूल जैसा खिलते रहिए, हंसते हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। बिल्कुल। तो कल सुबह मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय ग्रेड अप कॉम्पिटिटिव क्लासेस, जय बिहार।